अब तक दो लेक्चर में हमने काफी अच्छे कोशन्स इसमें किये थे और मैंने आपको साथ-साथ जो मर्चेंट सर्गल था वो भी बना के समझा तो डिफरेंट फोर्स जोन जोन सी लग रही थी वो भी मैंने बताई थी इस लेक्चर में मैं दो क्वेशन्स कराऊँगा recent जो गेट में आये हैं और बहुत अच्छा कंसेट है क्वेशन को पहले हम पढ़ेंगे अच्छे से समझेंगे फिर उसको solve करेंगे तो चलब यह स्टार्ट करते हम पहला क्वेशन देखते हैं यह रहा क्वेशन Taylor's tool life equation is used to estimate the life of batch of HSS twist drill by drilling through holes at constant feed in 20 mm thick mild steel plates काफी बड़ी language type से लिख दी इसने बस लिखा इसने इतना ही है कि Taylor's की equation लगा रहे है और जो drill है कौन सी है? HSS twist drill है कितने mm की thickness की plate में कर रहे हैं? 20 mm की में उससे हम life पता कर रहे है इतनी बात इसने लिखी है इन टेस्ट वाना drill पहला जो टेस्ट किया हमने उसमें एक drill था 300 hole करे करने के बाद वो खतम हुआ कि स्पीड पर 1500 rpm पर दूसरे टेस्ट में drill कितने holes करे उसमें 200 holes करे 300 rpm speed भड़ा ही तो holes कम होगे ये तो चलो logical बात थी find the maximum number of holes that can be made by another drill from the above batch at 200 rpm अब ये कहेगा कि 200 rpm पर करेंगे तो यही जो same batch है कितने number of holes करेगा सबसे पहली बात अब मेरे क्या निकालना है पहला टेस्ट करेंगे फिर दूसरा टेस्ट करेंगे और अलग-अलग के लिए अलग-अलग हम values calculate करेंगे और कोशिश करेंगे इसको solve करने की ठीक है और इसने हमसे पूछा क्या है maximum number of holes that can be made by another drill from the above batch सबसे पहले अगर मैं आप से कहूँ कि या time क्या होता है कि एक hole को करने का पहले तो हम उसको निकालेंगे ठीक है उसको निकालेंगे कोशन हमने ठेंग से पढ़ लिया है ट्राई करेंगे बस समझने की कैसे इनको इसको deal करना है सबसे पहला एक hole को drill करने के लिए हमें बच्छे से पता है उसका formula क्या होता है L upon FN L क्या होता है इसमें depth of hole बिल्कुल सही बात है F क्या होता है feed होती है और N क्या है RPM बिल्कुल सही बात है पहले test में अगर मैं total two life की बात करूं holes की तो तो उसकी value क्या होगी अब holes कितने होरे पहला test की बात कर रहा हूं 300 hole होरे एक hole में इतना time लग रहा तो मैं total two life अगर T1 से बात करूं 300 hole होरे और एक में कितना time लग रहा इतना feed की value दी है उसने देखते हैं d है क्या feed की value तो नहीं दी उसने N की value दी है बस 1.500 F पहला time आगया हमारे पास बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं चलिए अगर मैं V1 की value निकाल लूं वो क्या होगी pi D N1 upon 60 d के terms में निकाल देते हैं नहीं तो फिर calculations जो हो जाएंगी लंबी हो जाएंगी V1 और T1 निकाल दिया same हम क्या निकाल लेंगे V2 और T2 निकाल लेंगे देखो drilling और metal cutting का concept है इसलिए बड़ा प्यारा ये question है gate 2018 का ही है set 2 का question तो हम देखो अगर इस type के questions अगर solve कर पा रहे हैं तो हम gate 2019 में भी questions solve कर लेंगे राम से ठीक है और देखिए test 2 की अगर बात करूँ मैं तो उसमें 200 ही तो hole कर पा रहा है और एक के लिए L upon लेकिन speed कितनी हो जा रही इतनी हो जा रही ये तो हो गया उसके बाद V2 भी मैं निकाल सकता हूँ पाई D N2 upon 60 लिखूँगा क्योंकि बाद में जो इसकी speed कितनी है 300 हो जा रही है upon 60 V2 भी निकाल दे थोड़ा सा speed लिख करूँगा चल्दी से इस lecture में questions solve करता है अब क्या करना होता है हम Taylor's equation लगाएंगे इसने भी बोला है कि भाई Taylor equation लगाओ चलिए देखते हैं कैसे solve होगा देखते हैं इसको भी देखिए पहली बात Taylor's equation लगाने के लिए V T1 की power N बराबर V2 T2 की power N यही होगा मेरे को ये N निकालना है ठीक है निकाल देंगे N भी कौन सा बड़ी बात है निकाल देते हैं उसको भी देखिए V1 की value मैंने कितनी निकाली PID मैं पुरा-पुरा लिखूंगा Actually मैं लिख इसलिए रहा हूँ न calculation निकारा हूँ कि बाद बें कटेगा वो देख ले ना और T1 की value 300 L upon 1.500 F की पावर N बड़ापर PID 300 upon 60 ऐसे लिख देता हूँ साथ में क्या हैगा 200 L upon 300 F देख लीजी ये मैंने निकाली रख रहा है T1 की value निकाल दी है सब values वहाँ पुट कर रहा हूँ मैं कोई बहुत बड़ा काम नहीं है यह तो यहां से मैं L निकाल दूँगा कैसे यह देखो L की power N F की power N यह तो सब कट जाएगा न इससे इससे PID से PID भी cancel हो जाएगा यहां से N की value हमारी solve हो जाएगी तो इसको 60 से 60 भी cancel हो जाएगा यह 2 चला जाएगा ठीक है तो यहां से 3 की power N बराबर कितना आ जाएगा 2 ठीक है बस आपको क्या करना इसको इसके नीचे पुचाना है ओके तो बस calculation पार्ट रहे गया है अगर मैं इसको और solve करवाना चाहिए तो और भी solve हो सकता है आप बस खुद करें try ज़्यादा बेटर है ठीक है और अराम से solve हो जाएगा 1500 को इदर पुचाद हो चाहिए तो ठीक है 1500 की power N है और यह ठीक है यह 300 की power N है और यह कितना है 200 की power N है बड़े अराम से solve हो जाएगा इसको 2 by 3 की power N भी लिख सकते हैं चलो मैं करी देता हूँ यहां से क्या आएगा solve करके यह आ जाएगा इधर से अगर मैं देखूँ यह आएगा कितना 60-60 cancel हो गया तक खाली कितना बचाता 300 बचाता है यहां पर बात करूं सिर्फ अभी 300 और यहां पर कितना हो जाएगा यह 2 की power 2 और यह नीचे 3 है सिर्फ calculation पार्ट है बैट रहा है आप खुद करें ठीक है और यहां से क्या बचेगा यह 1.500 बचेगा यह वाला और यहां पर क्या बचेगा यह से 2 की power N बड़ा सिम्पल है कोई दिक्कत ही नहीं है ठीक है और यहां से 2 की power N 2 की power N भी कट गया 3 की power N बड़ाबर 2 आगया calculation है बड़ा सिम्पल है बैटर होता है यह तो आप ही कुद करें अगर आपको ऐसी कभी भी condition लगे तो नो तरफ लोग ले लो लोग 2 तो N बड़ाबर लोग 2 अपान लोग 3 यहां से solve करो कि तो 0.631 की value N की value अगर निकाल दीना कुछ भी नहीं बचा सवाल में क्यों क्योंकि यहां पर हमें जब N निकल जाएगा तो हम उसके लिए क्या निकाल देंगे जो हमें उसने क्या पुछा है question में question में हमसे maximum number of holes पुछे हैं उसने कितने number of holes कर पाएगा वो सवाल बहुत बढ़िया है सही में बहुत चांदार N की value निकालने तो सोमा जागे यहां तब तो कुछ है ही नहीं सवाल में अब जो अगली चीज क्योंकि question मिक्स है drilling और अपना metal cutting का अब मैं पहले और तीसरी equation लगाए तो मतलब पहली और तीसरी condition क्या मतला है V3 T3 की power N क्यों मैंने यह condition लगाई पहली वाली और तीसरी condition जो मुझे निकालनी है बड़ा simple पहली वाली में V की value कितनी थी V into 1.560 यह तो और T1 की condition क्या थी 300 into L upon 1.5 into F की power N अब देखो V3 की value किस speed पे चल रहा है 200 की speed question में given है देखो ऐसा है नहीं कि मैं खुद लिख रहा हूं question में given है 200 RPM पे कितने number of holes करेगा माल लेते हैं X number of holes करेगा और 1 hole करने में माल लेते हैं कितना time लगेगा इतना लगेगा L upon F N N की value 200 दी है ठीक है जिसके लिए हमें X निकालना है कि power N यहां से solve करके हमारी और N की value भी है इस बार दो और बढ़िया N की value कितनी हमने निकाल दी है 0 point calculator हमारे पास है वह भी scientific और आम से calculation हमारी हो जाएगी pi D upon 60 pi D upon 60 यह cut जाएगा ठीक है यह 3 से गया यह 4 से गया यह 2 से गया ऐसे calculation करनी है बस आपने यहां से X की value अपनी आ जाएगी L भी cut गया यह N की value आप put कर देना यहां से जो X की value आएगी वह कितनी आएगी 253 point कुछ आएगी मैं calculation वाले part पर देखो बहुत कम ध्यान देता हूँ मेरा main motive यह ही है कि आप यह चीज सिखे X से multiply क्यों पस इतना ही concept था इसमें और तो कुछ था ही नहीं इस सवाल में बास समझ आगी है अब आगे चलन सकते हैं इसमें ठीक है और यहां से X क्या यह X वही है जितने क्या कर सकता है ठीक है अच्छा अगर अब आपसे कुछ भी कुछ और terms के लिए भी पूस सकता था क्योंकि अभी generalized case है ठीक है अच्छा next question देख लेते हैं यह question बहुत था बढ़िया था सहीर में बहुत बढ़िया orthogonal cutting operation दिया यह भी gate 2018 का सवाल है और मैं ऐसे speedly नहीं करा देरा solution तो कही न कहीं मिली जाएगा आपको ऐसे बुक में वह solution बात समझो तरीका सिखो करनेगा an orthogonal cutting operation t uncut chip thickness दी है cutting velocity दी है rake angle दिया है width of cut दिया है इसका क्या काम है देखेंगे tc की value क्या होता है tc chip thickness cutting force दिया है और क्या दिया है ft की value दी है ft क्या होता है thrust force तो यह बात तो बोलने thrust force ratio of frictional energy to total energy सवाल देखो average level का है मैं मानता हूं लेकिन हमारी सारी calculations use करवारेगा यह सवाल जरूर देखेंगे try करते हैं कोशिश करेंगे इसको solve करने की सबसे पहली बात क्या समझ में आती है इसने ratio of frictional energy पूचा है frictional energy हमें पता है f into vc frictional force into cutting velocity यह होता है यह कौन सी है frictional energy और upon total energy total energy का है cutting forces into velocity बताओ समझ में आ गया कोई भी दिक्कत नहीं है अब यानि कि यह vc upon v की बात आगी है यहां पर हमें t upon tc वगरा दिया है कुछ देखेंगे try करेंगे उसको solve करने की मेरे को लग गया समझ में कि यहां पर कुछ न कुछ इसी का ratio आएगा यह तो चीज हमें दिया है लेकिन f नहीं दिया क्या frictional force की value लेकिन मुझे circle से पता है और अच्छे से well known हो चुकी है कि यह fc sin alpha plus ft cos alpha होती है कुछ अलग तो चीज नहीं है बड़ी simple formula है हम यह लगा सकते है easily f बराबर fc की value 60 दिया है alpha की value भी d है क्या 15 degree d यह तो direct ही लग गया या बहुत बढ़िया उसके बाद f की value कितनी है रही 39.newton अब इसने क्या पुछा है यह दुनों का ratio पुछा है क्या मेरे से यह f आ गया बहुत बढ़िया आ गया fc की value आ गया 60 है vc upon v की value क्या होती है अब मुझे पता है vc into tc बराबर v into t यह vc upon v की value t upon tc कोई दिकत इसको r भी बोल सकते हैं या उसको भी छोड़ो जब हमें direct ही value दी है 0.10 upon 0.15 तो यह कितना आ गया 2 वटा 3 आ गया r की value यानि कि यह वाली value कितनी आ गी vc upon v 2 वटा 3 थोड़ा था थोड़ा था हमें यह ratio निकालना था न ratio को माल लेते हैं r f upon fc यह कितना निका 39.67 fc की value 60 vc upon v की value कितनी 1 2 वटा 3 तो यहां से solve कर लेना value निकाल लेना 0.4408 answer आएगा देख लेना एक बार calculation कोई mistake न हुई हूई हूई question बढ़िया था no doubt थोड़ा हमारे formulas को brush up करा दिया इसने ठीक है और देखेंगे next lecture में हम कुछ और ऐसे ही questions करेंगे so that की हमारा जो भी gate में questions आरें देखो हमें जब exam clear करना है तो मैं पता होना ची किस level के question आ रहे किस पर हमें ज्यादा energy waste करनी है तो lecture दुने के लिए धन्यवाद